आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप अपने फ़ोन में व्हाट्सएप ओपन कर रहे हैं और व्हाट्सएप ओपन करने पर इस तरीके से यहाँ पे आपको शो होता है turn on notifications for WhatsApp, तो ये प्रॉब्लम आपको क्यों शो हो रही है और इसे कैसे ठीक करें। तो यहाँ पे आपको ये शो होता है क्योंकि आपने अपने फ़ोन में व्हाट्सएप के नोटिफिकेशन बंद किए हुए हैं या फिर आपके व्हाट्सएप के नोटिफिकेशन ऑन नहीं हैं, इसीलिए आपसे ये कह रहा है कि आप व्हाट्सएप के नोटिफिकेशन ऑन करिए। तो अब ऑन करने के लिए नीचे गो टू सेटिंग्स आएगा, तो इस पर क्लिक करिए। उसके बाद ऐसा पेज आएगा। अगर आपके फ़ोन में गो टू सेटिंग्स नहीं आएगा तो इसके लिए आप अपने फ़ोन की सेटिंग्स ओपन करिए और उसके बाद नीचे आइए। नीचे आने के बाद ऐप्स आएगा, इस पर क्लिक करिए। उसके बाद मैनेज ऐप्स आएगा या फिर ऐप मैनेजर आएगा या फिर ऐप मैनेजमेंट आएगा। तो इन तीनों में से किसी एक नाम से आपके फ़ोन में आ सकता है, तो इस पर क्लिक करिए और इसे ओपन करिए। और नीचे आने के बाद कुछ इस तरीके से व्हाट्सएप आएगा, तो यहाँ पे आप व्हाट्सएप पे क्लिक करिए। उसके बाद ऐसा पेज आएगा। अब नीचे नोटिफिकेशंस आएगा, इस पर क्लिक करिए। उसके बाद ऐसा सेम पेज आपके सामने आएगा। अब अगर आपको नोटिफिकेशन चालू करने हैं तो ऊपर आएगा शो नोटिफिकेशन, तो यहाँ से ऊपर इसे ऑन करिए। यानी कि पूरे नोटिफिकेशन ऑन करने के लिए ये सारे ऑप्शन ऑन करिए कुछ इस तरीके से। तो यहाँ से ये सारी सेटिंग्स ऑन करने के बाद अब आपके व्हाट्सएप के नोटिफिकेशन ऑन हो चुके हैं। तो कुछ इस तरीके से व्हाट्सएप के नोटिफिकेशन ऑन करें। अब यहाँ पे आपको वो शो नहीं होगा नोटिफिकेशन ऑन करने के लिए। तो अगर आपको नोटिफिकेशन ऑन करने हैं तो इस तरीके से करें। तो वीडियो अगर आपको पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।